हेलो, नमस्कार and welcome back to the channel. अच्छा, मैंने पहले भी जिक्र किया था इस बात का कि ज़्यादातर लोग जब भी विस्की ख़रीदने जाते हैं तो वही अपना फेवरेट ब्रांड परचेज़ करते हैं जो वो कई सालों से लगातार पीते आ रहे हैं, और कोई नई विस्की को ट्राई करने से ज़्यादातर लोग हिचकते हैं। उसका एक तो साफ रीज़न है, वो श्योर नहीं हो पाते हैं कि पता नहीं ये विस्की ट्राई करने के लायक होगी कि नहीं, कैसी विस्की है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों का रोल आता है कि हम लोग आपको उस विस्की को रिव्यू करें, टेस्ट करें और आप लोगों को बताएं कि विस्की कैसी है, क्वालिटी कैसी है इसकी, कैसा टेस्ट है और आप लोग को इसको ट्राई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और आज हमारे पास है all seasons rare reserve whisky. अच्छा, इस all season rare reserve whisky को किसके साथ कंपेयर कर सकते हैं? Definitely Royal Stag, Royal Challenge, Imperial Blue, ये सारे बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर हैं All Seasons के, और all those are very established brand. उसकी अपनी फ़ैन फॉलोइंग है रॉयल स्टैग की, रॉयल चैलेंज की, इवन इंपीरियल ब्लू की, और भी बहुत सारे ब्रांड हैं इस रेंज में। तो उसी रेंज की ऑलमोस्ट विस्की है। I think कुछ दस बीस पचास रुपया अलग अलग स्टेट्स में डिफरेंट होगा प्राइस में। तो अब ये बताना हम लोगों का फ़र्ज़ होगा कि आपको वो बीस तीस पचास रुपया रॉयल स्टैग या रॉयल चैलेंज से ज़्यादा इस ऑल सीज़न विस्की के लिए ख़र्च करना चाहिए या नहीं खर्च करना चाहिए। तो इसी काम के लिए हूँ और स्टार्ट करता हूँ रिव्यू इसका। सबसे पहले हाथ में पकड़ने में बॉटल ये मज़ा आता है। हालांकि ये हाफ बॉटल है, three seventy five M L, full bottle होता तो और ज़्यादा मज़ा आता। लुक इज़ सेम जो कि फुल बॉटल का है वही सेम लुक इस three seventy five M L bottle का भी है। और ये ग्रीन ग्लास I think ये काफ़ी पसंद है मुझे। और जो ओवरऑल जो ये डिज़ाइन है बॉटल का, इट्स अ क्लासिक डिज़ाइन. बहुत सारे विस्की में आपको इस तरह का डिज़ाइन देखने को मिलता होगा। और ये ग्रीन के साथ जो ये हल्का येलोइश टाइप का और फिर नीचे गोल्डन कलर की जो इसकी लेबल है वो काफ़ी प्रीमियम लुक इसको दे रहा है। डेफिनेटली जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं और एक छोटा पेग बनाते हैं और फिर बताएंगे आपको। चलिए, अच्छा, ये ऑल सीज़न क्या है? ये Oasis Group का ब्रांड है और ये Oasis Group जो है ये काफ़ी रैपिडली ग्रो कर रहा है लिकर मार्केट में, इंडियन लिकर मार्केट में। इसी ग्रुप से आती है Star Walker विस्की, जिसका कि अभी कुछ दिन पहले मैंने रिव्यू किया था और हज़ार रुपये से कम के प्राइस टैग में I think Star Walker से बेटर विस्की इंडिया में तो अवेलेबल नहीं है। वेरी गुड विस्की। आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा ज़रूर से जाकर के वो Star Walker का रिव्यू देखेंगे, जो कि इसी Oasis Group से आती है और ये सेकंड is all season. तो आज इसका हम लोग रिव्यू करते हैं और देखते हैं कि Star Walker ने जिस तरह से मुझे अमेज किया था, क्या इस ऑल सीज़न में भी ऐसी कोई खासियत है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिव्यू। सबसे पहले अगर इसके कलर की बात करें तो डेफिनेटली ये काफ़ी लाइट कलर लग रहा है मेरे को। लाइट कलर है, लाइट एम्बर कलर है और कंसिस्टेंसी जो है इसकी वो ज़्यादा नहीं है। तो ये हो गई बात। अब सीधा नोजिंग पे आते हैं। सरप्राइजिंगली बहुत ही हल्का, बहुत माइल्ड एक neutral spirit का स्मेल है, बहुत कंटेन्ड। और इस रेंज की विस्की, मतलब रॉयल स्टैग, रॉयल चैलेंज के रेंज की जो विस्की है, उससे कभी भी आप अदर देन एक अल्कोहल का भभका और ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, जो कि ये बिल्कुल ऑपोजिट है। ऑलमोस्ट उसी प्राइस टैग की विस्की है ये। और यस, क्या खूबसूरत वुड का फ्लेवर आ रहा है इसमें। I don't know ये ओल्ड बर्बन कास्क यूज़ कर रहे हैं या फिर fresh oak wood cask use हो रहा है, पता नहीं, बट ओक वुड का बहुत ही प्रोमिनेंट और एक बढ़िया स्मेल बीच बीच में आपको neutral spirit का स्मेल भी मिलेगा और कुछ फ्रूटी, कुछ पाइनएप्पल के जैसा एक स्मेल और कुछ रेजिन के जैसा। चलिए टेस्ट पे आते हैं सीधा। सरप्राइजिंग है, मतलब ये इस रेंज की बजट इंडियन विस्की है और ये आपके नाक से और कान से धुआं नहीं निकालता है।
आप रॉयल स्टैग पिएंगे, आप रॉयल चैलेंज पिएं या फिर आप इंपीरियल ब्लू पिएं, और उस रेंज की और किसी भी इंडियन विस्की में वो सब का सब आपके नाक से कान से धुआं निकलता है, अल्कोहल का भभका होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और किसी हालत में आपको निट नहीं पीना चाहिए। हालांकि निट पीने के लिए तो मैं इसको भी रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि ये उस रेंज की विस्की ही नहीं है, लेकिन यस ये आ, उस तरह का हार्श नहीं है। जिस प्राइस की ये विस्की है आप ज़रूर एक्सपेक्ट करेंगे कि इसमें आपको एक हार्शनेस मिलेगा, एक बर्न मिलेगा अल्कोहल का, बट ये काफ़ी Smooth है, काफ़ी माइल्ड है, वेरी Smooth. मतलब ये रॉयल स्टैग या रॉयल चैलेंज को तो छोड़ दीजिए, उसके ऊपर लाइक सिग्नेचर या फिर Blenders Pride, even Rockford Reserve, ये सारी विस्की भी इस तरह से Smooth और माइल्ड और इजी टू ड्रिंक नहीं हो सकता है। उसके अलावा <clears throat> इसके टेस्ट प्रोफाइल की अगर बात करूं, नॉर्मली इस रेंज की जो भी विस्कीज़ आती है वो आपको काफ़ी ज़्यादा स्वीट लगेगा पैलेट पे। उसका रीज़न भी है, वो मोलेसिस वाला स्वीटनेस होता है, तो वो भी काफ़ी कम नज़र आ रहा है। I don't know इसमें मोलेसिस है या ग्रेन neutral spirit है, बट वो थोड़ा लेस स्वीट है as compare to other budget Indian whiskies. Hint of smoke मिलता है वो खोजने से। अगर आप बहुत प्रो हैं, बहुत आप का पैलेट डेवलप है तो आप शायद खोज पाएँ। उसके अलावा डेफिनेटली एक फ्रूटी नोट्स, फ्रूटी फ्लेवर आपको मिलता है टेस्ट में, और लास्ट में थोड़ा सा स्पाइसीनेस भी है इसमें। ये इस रेंज की विस्की से इस तरह की कॉम्प्लेक्सिटी तो आप कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं जो कि ये ऑफ़र कर रहा है। अच्छा, यहाँ सामने इन्होंने लिख रखा है, this whisky has a smooth mouthfeel with multiple layers and lingering presence on the palate. तो लिंगरिंग इफ़ेक्ट तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि फिनिश तो है वो थोड़ा सा क्विक ही है, बट मल्टीपल लेयर्स जो है वो ज़रूर आपको फील हो रहा है। एक सिप और लगाते हैं, देखते हैं कि कुछ और भी लेयर नज़र आता है क्या।
Oak wood, smoke, fruity fruity में अभी मेरे को थोड़ा सा ये बनाना का भी थोड़ा सा, थोड़ा पाइनएप्पल, थोड़ा रेजिन ये टेस्ट आया। काफ़ी वुड हैवी कहा जा सकता है इसको, बहुत अच्छा वुड का टेस्ट मिलता है और फिनिश के साथ आपको थोड़ा सा स्पाइसेस का नोट मिलेगा, बट वो बहुत प्रोमिनेंट नहीं है, बहुत लाइट नोट आता है स्पाइसेस का। तो overall I think it's a amazing amazing whisky और आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि ये इसका इस तरह के छः सात सौ रुपये के बीच का प्राइस टैग होगा। यस, अभी मेरे को फिर स्मोक एक नज़र आया। जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था वीडियो को कि क्या आपको अपने रेगुलर ब्रांड जो आपके फेवरेट ब्रांड हैं उसके अलावा कभी All Seasons अगर नज़र आए सेल्फ में तो आपको ट्राई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मैं रिकमेंड करूँगा प्लीज़ डेफिनेटली ज़रूर ट्राई कीजिए इसको और मैं प्रॉमिस करता हूँ आपको निराशा बिल्कुल हाथ नहीं लगेगी, आप डेफिनेटली इंजॉय करेंगे। अगर आप Royal Stag, Royal Challenge, Imperial Blue या और इवन अगर Blenders Pride या सिग्नेचर आपका फेवरेट ब्रांड है तब भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार All Seasons को ज़रूर ट्राई करें, आप ज़रूर पसंद करेंगे इसको। तो ये था आज का whisky review all season rare reserve whisky के लिए। I hope video आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और अमेजिंग वीडियोज़ में। तब तक take very good care of yourself. Bye bye.